दोस्तो आज जो है हम कुछ ऐसे चमतकारी पॉइंट देखने वाले हैं जिनको करने के तुरंद बाद जो है आपको पेट में 90% डिलीव करने के तुरंद बाद आने वाला है जी हाँ दोस्तो मैं कुछ ऐसे चमतकारी पॉइंट की बात कर रहा हूँ जो पेट की किसी भी तरीके की समस्या से छुटकारा गिलाने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे दोस्तो आपको अगर गैस की प्रॉब्लम है एसेटी की प्रॉब्लम है या पेट में दर्द होता है गुनगुरा होता हो या तीखा होता हो किसी भी तरीके का या आपको धरन की नले नाभी नाप या IBS की जो भी पेट की जितनी भी समस्या हैं अगर आपको इन में से कोई भी प्रॉब्लम है तो दोस्तों ये पॉइंट जो है आपके लिए रामबाल का काम करेंगे दोस्तों आप देखेंगे कि इन पॉइंट्स को एपलाई करने तुरंत बात जो है आपको पेट में ओटोमेटिकली जो है रिलीव लगने लगेगा दोस्तों समय घराब नहीं करते और आएए देखते हैं कि क्या है आखिर वो चमतकारी पॉइंट्स जो पेट की समस्या को जड़ से उखाड ठेखने की तागत रखते दोस्तों आगे बढ़ने से पहले प्लीज इस लाल कलर के बटन को दबागे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ जो है इसमें आल सेलेक्ट जरूर करें हमारे नई वीडियो के नई अपडेट्स के लिए इसके लिए सबसे बहले अपने क्या करना है कि अंगूठों के दोनों तरफ जो अंगूठे है हमारे उसकी रूट से लेकरके और उपर तक पूरा पाउडर लगा लेना है पाउडर कोई भी हो सकता है नौर्मल टैलकम पाउडर चीए होता है यह पाउडर लगा के आपको क्या करना है अपने अंगूठे के इस पार्ट से और इसको रब करते हुए लेकर आना है और नेल की रूट में जो है छे सेगंड के लिए प्रैस करना है ऐसा आपने तीन मार करना है करना है कि यह चेशे सेगंड के लिए तीन मार करना है दोरों पैरों में और ध्यान अगना है सबसे पहले लेफ्ट पैर में करना है उसके बाद राइट पैर में अगें चेशे सेगंड अगें चेशे सेगंड यह करने के बाद आपने क्या करना है दोरों पैरों को एक जैसे मिलाके अब आप देख रहे होंगे कि इनका एक अमूटा चोटा है और एक बड़ा है पैर का एक अमूटा चोटा है एक बड़ा है तो ये निवल डिस्प्लेस्मेंट का साइन है इनको धरन की प्रॉब्लम है और इसके साथ साथ IBS भी जो है इनको है तो इसको हम कैसे ठीक करेंगे ये देख लेते हैं आपने क्या करना है अपने दोनों हाथों से जो है पंजो को कवर करके और आगे की तरफ मोनना है ये 6 सेकंड के लिए करना है आपने 6 सेकंड आगे दबाने के बाद में जो है फिर 6 सेकंड पीछे की तरफ ये नॉर्मल प्रेशर रखना है इस पे बहुत जादा नहीं रखना है उसके बाद अंगूठे को छोड़ देना है बाकी 4 उंगलियों को आगे की दरफ फिर पीछे की दरफ उसके बाद पहले उंगली को छोड़ देना है बाकी की 3 उंगलियों को आगे की दरफ और पीछे की दरफ उसके बाद ऐसे ही एक एक उंगली को छोड़ते हुए जाना है लास्ट की दौनों उंगलियों को प्रेस करना है पीछे की दरब उसके बाद लास्ट फिंगर चोड़ देना है यह करने के बाद सारी फिंगर्स को खीचना है तोड़ा फूड़ा और खीचने के बाद ही आप देखेंगे अंगुठो को मिला की तो अंगुठो का लेवल जो है अल्मोस्ट जो है बराबर हो जाएगा केवल इतना करने से तो दोस्तों ये ट्राइ जरू करिए पेट की 90% प्रॉब्लम को केवल इतना करने से ही खत्म कर सकते हैं आप